हाय एवरीबॉडी, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं PLANT KINGDOM का लेक्चर नंबर 03। PLANT KINGDOM का जो लेक्चर नंबर 02 था, जो बस इसके पहले वाला लेक्चर था, वहाँ पर हमने some important features of plant kingdom को डिस्कस किए थे और हमने एक प्लांट का जनरल लाइफ साइकिल, मतलब एक प्लांट के लाइफ साइकिल में एग्जैक्टली कौन-कौन से स्टेजेस आते हैं उनके बारे में भी डिटेल्स में पढ़ाई किया था। और आज के लेक्चर में हम लोग life cycle of a plant kingdom, मतलब PLANT KINGDOM के लाइफ साइकिल में तीन लाइफ साइकिल आपके एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है, जो कि है हैप्लोन्टिक, डिप्लॉन्टिक और Haplodiplontic life cycle. उन तीनों लाइफ साइकिल को डिटेल्स में आज हम पढ़ेंगे। तो सभी इधर उधर देखना बंद कर दीजिए, अपने सामने एक पेन, कॉपी और एनसीईआरटी बुक लेकर बैठ जाए। मैं हूं Sayan Majumder और आप देख रहे हैं studydiversity। So let's start our today's topic. चलिए आज हम हमारा पहला टॉपिक शुरू कर लेते हैं, जो है haplontic life cycle. तो सभी हेडिंग दे लीजिए, haplontic life cycle. Haplontic life cycle को हम लोग स्टार्ट करने से पहले एक जनरल लाइफ साइकिल जो पहले क्लास में आपको बताया था, मैं वो और एक बार आपके लिए ड्रॉ कर दूंगा। एक चीज सुन लीजिए अच्छे तरह से, मैं पूरा लिखना कंप्लीट करूंगा, जब मैं उस साइड में हट जाऊंगा तभी आप लिखना शुरू करेंगे, क्योंकि इसके अंदर, इस लाइफ साइकिल के अंदर भी एक ट्विस्ट है छोटा सा। वो इसको समझने के लिए पहले आप पूरा लाइफ साइकिल अच्छी तरह से देख लीजिए, फिर मैं जब वहां पर साइड हो जाऊंगा, आपको लिखने का टाइम दिया जाएगा, तो फिर आप वीडियो को पॉज करेंगे और वो उस टाइम में आप लिख लेंगे। तो फिर मैं पहले एक general life cycle of a plant को ड्रॉ कर लेता हूं। रुकिए थोड़ा सा। पहला स्टेप हम लोग क्या लिख सकते हैं life cycle of a plant में, मैंने जो पहले क्लास में पूरा साइकिल ड्रॉ किया था उसमें हम लोग गैमेटोफाइट से शुरू किए थे, तो फिर आज भी हम लोग गैमेटोफाइट से ही स्टार्ट करेंगे। देख लीजिए, मैं पहला स्टेप लिख दूंगा गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट क्या तैयार करता है? गैमेटोफाइट गैमेट का फॉर्मेशन करता है वाया माइटोसिस। तो फिर नेक्स्ट स्टेप जो होगा वो होगा गैमेट। नेक्स्ट स्टेप हमारे लिए गैमेट लिख सकते हैं हम। अच्छा, गैमेट लिख दिया। फिर गैमेट का क्या होगा? गैमेट का फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन होके किसका फॉर्मेशन होगा? जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा। हम लोग बोल सकते हैं gamete will fertilize to produce zygote.
फिर जाइगोट का फर्दर डेवलपमेंट होके क्या फॉर्मेशन होगा? जाइगोट का फर्दर डेवलपमेंट होके स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन होता है। और डिवीजन में हम लोग क्या लिख सकते हैं? माइटोसिस होगा। फिर हम लोग लिखेंगे स्पोरोफाइट। अच्छा, स्पोरोफाइट का क्या होगा? स्पोरोफाइट में मियोसिस करके स्पोर का जनरेशन होता है। फिर हम लोग जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो हम लोग स्पोर लिख देंगे। अच्छा, अभी मैं थोड़ा एरो दे देता हूँ, नहीं तो आपको कंफ्यूजन हो जा सकता है। ये आपका कंप्लीट साइकिल हो गया। अभी मैं थोड़ा डिवीजन लिख देता हूँ। गैमेट का यहाँ पर क्या होगा? माइटोसिस होता है। फिर गैमेट के इधर क्या होगा? ये कौन सा प्रोसेस होगा? फर्टिलाइजेशन होगा, वो भी लिख देते हैं। फिर जाइगोट में से स्पोरोफाइट जब फॉर्मेशन हो रहा है तब माइटोसिस डिवीजन होगा। फिर जब स्पोरोफाइट से स्पोर का फॉर्मेशन हो रहा है तब मियोसिस होगा या फिर रिडक्शन डिवीजन होता है। फिर जब स्पोर से गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन होगा तब माइटोसिस होगा। अभी सारे सेल्स के प्लॉइडी को भी देख लेते हैं। गैमेटोफाइट का प्लॉइडी क्या होता है? गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है, तो फिर इसका प्लॉइडी हम लोग एन लिखेंगे। गैमेट से का प्लॉइडी भी एन होगा। जाइगोट का प्लॉइडी टू एन होगा, क्योंकि zygote is form by the fertilization of two haploid gametes, इसलिए जाइगोट का प्लॉइडी हम लोग टू एन लिख देंगे। फिर स्पोरोफाइट का प्लॉइडी क्या हो जाएगा? यहाँ पर माइटोसिस हो रहा है, मतलब प्लॉइडी सेम रहता है, तो फिर हम लोग इसको भी टू एन लिख देंगे। फिर मियोसिस होके रिडक्शन डिवीजन होके स्पोर का फॉर्मेशन होता है, मतलब स्पोर का प्लॉइडी हैप्लॉइड होगा, तो फिर हम यहाँ पर एन लिखेंगे। अच्छा, तो फिर ये चला गया आपका एक complete life cycle of a plant. अभी देखिए, ये तो कंप्लीट लाइफ साइकिल हो गया, पर यहाँ पर स्पेशल क्या होगा? यहाँ पर स्पेशल क्या होगा? Haplontic life cycle, जो हम इस लाइफ साइकिल को कह रहे हैं, यहाँ पर स्पेशल क्या होगा देख लीजिए अच्छी तरह से। इस, यहाँ पर haplontic life cycle में जाइगोट का ना तो माइटोसिस होता है और ना तो स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन होता है, और ना तो स्पोरोफाइट के फॉर्मेशन मियोसिस से स्पोर का प्रोडक्शन होता है। यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पर एक स्पेशल फेनोमेना देखा जाता है जिसे हम कहेंगे जाइगोटिक मियोसिस। अच्छा, मैं इसको ड्रॉ कर दूंगा अभी, देखिए यहाँ पर क्या होगा, जाइगोट में डायरेक्ट मियोसिस होगा। जाइगोट में डायरेक्ट मियोसिस होके जाइगोट स्पोर का फॉर्मेशन कर देगा। ये एक यहाँ पर स्पेशल फिनोमेना हो जाता है। यहाँ पर मैं मियोसिस लिख दूंगा और मैंने क्या बोला, जाइगोट का ना तो माइटोसिस होके स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन होगा और ना ही स्पोरोफाइट में मियोसिस होके स्पोर का फॉर्मेशन होता है। तो फिर यह इसको हम लोग काट देंगे, इसको भी काट देंगे, मतलब ये दो स्टेप प्रेजेंट नहीं होगा। ये दो स्टेप जैसे जाइगोट से स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन और स्पोरोफाइट से स्पोर का फॉर्मेशन, ये दोनों स्टेप haplontic life cycle में एब्सेंट होगा। Haplontic life cycle में क्या होगा, जाइगोटिक मियोसिस होता है। जाइगोटिक मियोसिस का मतलब जाइगोट में डायरेक्ट मियोसिस होके स्पोर का फॉर्मेशन हो जाता है। तो फिर देखिए जाइगोट में डायरेक्ट मियोसिस हो रहा है और डायरेक्ट मियोसिस होके स्पोर का फॉर्मेशन हो रहा है, और इस फिनोमेनम को हम लोग क्या कहते हैं, जाइगोटिक मियोसिस। उसे भी लिख देंगे। इस फिनोमेनम को हम कह रहे हैं जाइगोटिक मियोसिस। तो फिर ये आपका कंप्लीट हो गया haplontic life cycle in a plant kingdom. पहले इसको नोट कर लीजिए, फिर इसके बारे में हम लोग और स्पेशल बातें इन डेप्थ डिस्कस करेंगे। तो फिर इसे आप पहले जल्दी से इसे आप पहले लिख लीजिए। चलिए, I think अभी तक आप सभी लोगों ने ये सारा चीज़ें लिख लिया होगा, तो फिर मैं इसे मिटा देता हूँ। चलिए अभी हम haplontic life cycle के बारे में दो बातें कर लेते हैं आपसे। देखिए, आप अगर आपके एनसीईआरटी को अच्छी तरह से देखोगे तो फिर एनसीईआरटी में PLANT KINGDOM में पूरा लास्ट पैराग्राफ में, लास्ट पैराग्राफ में लास्ट लाइन में लिखा हुआ है कि most of the algal genera show haplontic life cycle. वहां पर मोस्ट क्यों लिखा गया है? क्योंकि algae में लाइफ साइकिल के रिलेटेड बहुत सारा एक्सेप्शंस पाए जाते हैं, जैसे कि, जैसे कि केल्प, एक्टोकार्पस और पॉलीसिफोनिया। ये जो तीन एल्गल स्पीसीज है ये आपको Haplodiplontic life cycle show करता हुआ देखा जाएगा। और जो और एक एल्गल स्पीसीज है जो कि फ्यूकस, उसमें Diplontic life cycle भी देखा जाता है। तो फिर हम यहाँ पर पहला पॉइंट लिख लेंगे कि most of the algal species या फिर most of the algal genera show haplontic life cycle. हम लोग लिखेंगे most of the algal genera अच्छा, most of the algal genera show haplontic life cycle. अभी हम लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं कि algae में haplontic life cycle देखा जाता है, उसका प्राइम रीजन भी देख लेते हैं। Algae shows haplontic life cycle, life cycle because algae में जो डिप्लॉयड स्टेज है जो कि है sporophyte, diploid stage in life cycle of algae is highly reduced and have less number of cells. Because हम लोग लिखेंगे डिप्लॉयड स्टेज के बारे में हम लोग लिखेंगे highly reduced and have less number of cell. अच्छा, पहला लेक्चर अगर आप अच्छे तरह से देखे होंगे तो फिर algae का हम लोग प्लॉइडी क्या लिख रहे थे, algae को हम लोग हैप्लॉइड प्लांट के अंदर काउंट कर रहे थे। चलिए उसका भी रीजन देख लेते हैं। इज हैप्लॉइड, इसका रीजन क्या होगा? बिकॉज जो गैमेटोफाइट है वो dominant stage in the life cycle of algae hold करता है, इसलिए हम algae को हैप्लॉइड कहते हैं। Because gametophyte is the dominant stage in the life cycle of a algae. Gametophyte holds the dominant state. चलिए अभी हम दो बातें जाइगोट के बारे में कर लेते हैं। देखिए जाइगोट में जब haplontic life cycle मैंने ड्रॉ किया था, अगर आप उसे अच्छे तरह से देखोगे तो पूरे लाइफ साइकिल में zygote will be the only diploid state, और सारे लाइफ साइकिल में जो भी स्टेट आ रहा है हमारा वो सारे स्टेट क्या आ रहा है, हैप्लॉइड आ रहा है, पर zygote is the only diploid state. तो फिर हम उसे लिख देंगे अभी Zygote is the only diploid stage. Zygote is the only diploid state in the life cycle. फिर हम लोग क्या देख सकते हैं, फिर हम लोग लिख सकते हैं the phenomena of zygotic meiosis is seen here. फिर हम लोग लिखेंगे zygotic meiosis occur occurs. Zygotic meiosis का मतलब पहले आपको क्या बताया, जाइगोट का ना तो माइटोसिस होके स्पोरोफाइट में फॉर्मेशन होगा और ना तो स्पोरोफाइट का मियोसिस होके स्पोर का फॉर्मेशन होता है। क्या होता है फेनोमेना जाइगोटिक मियोसिस में? जाइगोट का डायरेक्ट मियोसिस होके जाइगोट से स्पोर का फॉर्मेशन हो जाता है। तो फिर हम लोग यहाँ पर उसी बात को थोड़ा सजा के धजा के लिख देंगे कि zygote do not undergo mitosis to form sporophyte. हम लोग क्या लिखेंगे, zygote undergo meiosis to form spore. It undergoes meiosis to form spore. तो फिर ये आपका कंप्लीट हो गया इधर पर पूरा haplontic life cycle का डिटेल्स। अभी चलिए थोड़ा एग्जाम्पल देख लेते हैं, आपके एनसीईआरटी में क्या-क्या एग्जाम्पल दिया हुआ है उसे भी देख लेते हैं haplontic life cycle के रिलेटेड। हम लोग सारे algae को लिख सकते हैं एक्सेप्ट कुछ algae जो मैंने वीडियो के फर्स्ट में ही आपको बता दिया, जब haplontic life cycle start किया था तभी एक्सेप्शंस आपको बता दिया। अभी वो एक्सेप्शन आप लोग Haplodiplontic और Diplontic में फिर से देख लेंगे, पर अभी के लिए आप लोग जान लेंगे कि जो haplontic life cycle है वहाँ पर सारे algae के genera, most of the genera of the algae पाया जाता है। तो फिर हम कुछ को लिख लेंगे, जैसे हम लोग लिखेंगे वॉलवॉक्स को, फिर हम लोग लिखेंगे स्पाइरोगाइरा को, फिर हम लोग लिखेंगे क्लैमाइडोमोनस को।
ये आपका कंप्लीट हो गया all examples of the haplontic life cycle. तो फिर आप पहले इसे जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम लोग Haplodiplontic life cycle की तरफ मूव ऑन कर लेंगे। तो फिर आप पहले इसे जल्दी से लिख लीजिए। ओके, सो आई थिंक अभी तक आप लोगों ने ये सारा चीज़ें लिख लिया होगा। तो फिर अभी हम लोग Haplodiplontic life cycle की तरफ मूव ऑन करेंगे। चलिए अभी हम लोग देख लेंगे Haplodiplontic life cycle. <laughs> इसको पूरा ही मिटाना पड़ेगा। अभी हम लोग चलिए शुरू कर लेते हैं Haplodiplontic life cycle. Haplodiplontic life cycle में क्या स्पेशल होता है या फिर main phenomena haplodiplontic life cycle क्या होता है, या फिर हम लोग Haplodiplontic life cycle को Haplodiplontic life cycle ही क्यों कह रहे हैं, ये मेन जानने की बात है। देख लीजिए यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर both sporophyte and gametophyte are green, multicellular and have sufficient number of cell, या इसीलिए हम लोग इसे Haplodiplontic life cycle कह रहे हैं। अब haplontic life cycle में क्या हो रहा था, haplontic life cycle में जो स्पोरोफाइट जो स्टेज रह रहा था वो हाईली रिड्यूस रह रहा था, और Diplontic life cycle में क्या हो रहा था, Diplontic life cycle में जो गैमेटोफाइट स्टेट रह रहा था वो that state will be highly reduce. पर यहाँ पर both gametophyte and sporophyte have sufficient number of cell, are green and are multicellular, इसीलिए हम इसे Haplodiplontic life cycle कह रहे हैं। तो फिर पहला पॉइंट ही हम लोग लिख लेंगे, बोथ स्पोरोफाइट एंड गैमेटोफाइट। क्या क्या क्राइटेरिया बोला, पहला होगा ग्रीन, फिर हो जाएगा हमारा multicellular and have sufficient number of cell. अभी आपको पहले क्लास में क्या बताया था, हैप्लोडिप्लॉन्टिक जो लाइफ साइकिल है वो कौन-कौन से PLANT KINGDOM में, मतलब PLANT KINGDOM में कौन-कौन से डिवीजन में देखा जाता है, वो देखा जाता है मेनली pteridophyte एंड ब्रायोफाइट्स में। तो फिर हम लोग अभी स्पेसिफिकली pteridophyte और bryophyte में अलग-अलग उनके लाइफ साइकिल को देख लेंगे। तो चलिए पहले सब हेडिंग कर लीजिए ब्रायोफाइट्स।
मैं इधर नीचे लिख लूंगा bryophyte. Bryophyte में पहले हम पूरा साइकिल फिर से ड्रॉ करेंगे, जो टिपिकल हमारा साइकिल है। देखिए टिपिकल साइकिल सभी मतलब डिवीजन के लिए, सभी ग्रुप के लिए, लाइफ साइकिल के लिए जो हैप्लोन्टिक, डिप्लोन्टिक और Haplodiplontic है, सभी के लिए सेम रहता है, पर छोटे-छोटे डिफरेंस रहता है जिनके वजह से ही हम तीनों डिवीजन लाइफ साइकिल्स में कर पा रहे हैं। तो फिर हम लोग पहले ही जैसे हमारा गैमेटोफाइट से शुरू करते हैं वैसे ही शुरू कर लेंगे। गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट्स के बाद क्या फॉर्मेशन होता है? गैमेटोफाइट के बाद गैमेट का फॉर्मेशन होता है वाया माइटोसिस। अभी तक तो आपको मुंह जबानी याद ही हो गया होगा, मैं ये साइकिल आई थिंक तीन से चार बार अभी तक ड्रॉ कर चुका हूं। तो फिर यहाँ पर गैमेट का फॉर्मेशन होगा, गैमेटोफाइट से गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है। फिर गैमेट का फ्यूजन होकर क्या होता है? गैमेट का फ्यूजन होकर जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। अभी हम लोग लिख देंगे यहाँ पर जाइगोट, जाइगोट को लिख दिए। फिर जाइगोट का माइटोसिस होके क्या रिजल्ट करता है? जाइगोट का माइटोसिस होके स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन कर देता है। अभी हम लोग लिखेंगे स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट हमारा हो गया। फिर स्पोरोफाइट से स्पोर का जनरेशन होगा, स्पोरोफाइट से हमारा जनरेशन होगा स्पोर का, और उस स्पोर का माइटोसिस होके अगेन गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन हो जाएगा। चलिए अभी मैं एरो की तरफ से रिप्रेजेंट कर देता हूं, और ये हमारा हो गया कंप्लीट साइकिल। अभी हम लोग प्लॉइडी भी लिख लेते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक भी सेल का प्लॉइडी नहीं लिखा हूँ। तो फिर गैमेटोफाइट हो जाएगा हमारा एन, गैमेट भी हो जाएगा हमारा एन, जाइगोट होता है हमारा टू एन, स्पोरोफाइट होता है हमारा टू एन। देखिए मैं बार बार रिपीट नहीं कर रहा हूँ कि क्यों जाइगोट और स्पोरोफाइट यहाँ पर डिप्लॉयड आ रहा है, मैंने ये लगभग चार पांच बार बता दिया हूँ, तो फिर अभी तक तो आपको पता लग ही चुका होगा। यहाँ पर कौन सा डिवीजन हो रहा है? यहाँ पर हो रहा है माइटोसिस, और यहाँ पर कौन सा डिवीजन होगा? यहाँ पर होगा फर्टिलाइजेशन।
यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर होगा माइटोसिस। यहाँ पर कौन सा डिवीजन होगा? यहाँ पर होगा मियोसिस और यहाँ पर अगेन माइटोसिस होगा। अच्छा, तो फिर अभी इसमें स्पेशलिटी क्या है? मतलब जो Haplodiplontic life cycle है और स्पेशली अगर bryophyte की बात करें तो फिर यहाँ पर क्या स्पेशलिटी देखा जाता है। देखिए, bryophyte जो इटसेल्फ प्लांट है वो हैप्लॉइड होता है। हैप्लॉइड मतलब, मतलब gametophyte will be the main stage in the life cycle of bryophyte. तो फिर अभी हम लोग इसको लिख लेंगे, गैमेटोफाइट के कुछ स्पेशल फीचर्स को लिख लेंगे। हम लोग पहले ही लिखेंगे main stage in life cycle. फिर हम लोग क्या लिखेंगे गैमेटोफाइट के बारे में? Gametophyte holds the major duration of time in the life cycle of bryophyte. Holds greater duration of time. Holds greater duration of time in the life cycle of bryophytes. फिर हम लोग और लिख सकते हैं कि गैमेटोफाइट जो हमारा होगा दैट विल बी ग्रीन। अभी तक तो हम सभी लोगों को पता लग ही चुका होगा कि बायोलॉजी में जब भी हम ग्रीन लिखते हैं तो उसका मतलब है वहां पर फोटोसिंथेसिस होगा एंड वो autotrophic mode of nutrition fulfil करेगा। यहाँ पर हम लोग लिख देंगे फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस हमारा गैमेटोफाइट कर पा रहा है। फिर हम लोग लिखेंगे इंडिपेंडेंट, कैन लिव इंडिपेंडेंटली। हम, मैं बस यहाँ पर इंडिपेंडेंट लिख देता हूँ, इंडिपेंडेंट हो गया हमारा। फिर मैंने बोला कि bryophyte के लाइफ साइकिल में गैमेटोफाइटिक जो स्टेज है वो मेजर टाइम या फिर डोमिनेंट होता है। तो फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं, गैमेटोफाइट को वेल डेवलप्ड लिख सकते हैं। हम लोग गैमेटोफाइट को लिखेंगे well developed, well developed gametophyte हमने लिख दिया। फिर गैमेटोफाइट के में हम लोग, मैंने जैसे पहले बोला मल्टी सेलुलर होगा, तो उस पॉइंट को भी लिखेंगे गैमेटोफाइट इज मल्टी सेलुलर।
ये आपका हो गया कंप्लीट डिटेल्स अबाउट गैमेटोफाइट। अभी स्पोरोफाइट की तरफ मूव ऑन करते हैं, देख लेते हैं स्पोरोफाइट में, में क्या-क्या स्पेशल फीचर्स पाया जाता है in the life cycle of bryophyte, उसे भी देख लेंगे। तो चलिए स्पोरोफाइट में हम पहले ही लिख सकते हैं इट इज ग्रीन, हम लोग लिखेंगे ग्रीन। फिर हम लोग लिखेंगे स्पोरोफाइट मल्टीसेलुलर होता है, हम लोग यहाँ पर लिख देंगे मल्टीसेलुलर। फिर हम लोग लिखेंगे sporophyte in the life cycle of a bryophyte is highly reduced and is dependent on gametophyte. हम लोग लिखेंगे highly reduced and dependent on gametophyte. ये हो गया आपका complete details about life cycle of bryophyte, जो कि होता है Haplodiplontic life cycle. चलिए मैं ये आपके लिए और एक बार रिपीट कर देता हूँ क्योंकि बोर्ड में बहुत सारा लिखा हुआ है। चलिए मैं ये आपके लिए और एक बार रिपीट कर देता हूँ। देखिए पहले जनरल जो लाइफ साइकिल है वो तो आपको समझ आ ही चुका होगा, उसे मैं और एक बार नहीं बोल रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ बस गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट के बारे में। देखिए bryophyte में जो गैमेटोफाइट होता है वो main stage of the life cycle hold कर, होल्ड करता है, या फिर वो greater duration of the life cycle hold करता है। तो फिर हम लोग लिख सकते हैं कि it holds, it is the main stage in the life cycle. फिर हम लोग लिखेंगे it is holds the greater duration of time in the life cycle of bryophytes, जो कि गैमेटोफाइटिक स्टेट है क्योंकि ये हैप्लॉइड है। अभी जो गैमेटोफाइट होगा bryophyte का वो ग्रीन होगा, it is photosynthetic and it is independent, well developed and multicellular. ये कुछ प्राइम फीचर्स हो गया bryophyte के गैमेटोफाइट का। तो चलिए अभी स्पोरोफाइट की तरफ मूव ऑन करते हैं। स्पोरोफाइट में हम लोग क्या लिख सकते हैं? Sporophyte will be green, it is multicellular, but, but it is highly reduced and it is dependent on gametophyte for its food. मतलब जो स्पोरोफाइटिक जो स्टेज होगा वो अपना खाना खुद नहीं बना पाएगा, वो that will be depend on gametophyte for its food. तो फिर चलिए आप इसे जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम लोग जो pteridophyte का लाइफ साइकिल है उसे भी डिस्कस कर लेंगे। तो फिर आप पहले इसे जल्दी से लिख लीजिए।
चलिए आई गेस अभी तक आप लोगों ने ये सारा चीज़ें लिख लिया होगा, तो फिर मैं इसे मिटा दूंगा। पर मिटाने से पहले आपको bryophyte के बारे में और एक बात बताना है, देख लीजिए इसे अच्छे से। bryophyte का मेन जो प्लांट है वो क्या होगा? bryophyte हम लोग bryophyte को क्या कह सकते हैं? Bryophyte is a diploid plant. क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो गैमेटोफाइट जो स्टेट है that holds the main stage in the life cycle of bryophyte, इसलिए हम bryophyte को डिप्लॉयड प्लांट कह रहे हैं। तो फिर इसे कहाँ लिखूं? बस इसे नीचे थोड़ा सा लिख देता हूं, क्योंकि कोई भी पॉइंट नोट के बाहर जाना ही नहीं चाहिए। <laughs> Bryophyte is diploid. Main plant मैं ऐसे लिख रहा हूं, मेन प्लांट, प्लांट जो हमारा होगा that will be haploid. क्यों हैप्लॉइड होगा मेन प्लांट बॉडी? क्योंकि gametophyte is the main stage in the life cycle, क्योंकि gametophyte is the main stage. अच्छा, ये आपका कंप्लीट हो गया bryophyte का लाइफ साइकिल। अभी देख लीजिए, मैं पूरा लाइफ साइकिल दोबारा से नहीं लिखूंगा, मैं बस छोटा-छोटा चेंजेस कर दूंगा। पहले इसको मिटाऊंगा, bryophyte की जगह pteridophyte लिखूंगा, क्योंकि अभी हम लोग pteridophyte का लाइफ साइकिल डिस्कस करेंगे, तो फिर pteridophyte को लिखूंगा। अभी चलिए देख लेते हैं pteridophyte में क्या होता है। देखिए pteridophyte में प्राइमरीली क्या होगा? प्राइमरीली यहाँ पर भी Haplodiplontic life cycle फॉलोड होगा, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था bryophyte और pteridophyte में Haplodiplontic life cycle देखा जाता है। अभी pteridophyte जो प्लांट है वो प्लांट डिप्लॉयड होता है। डिप्लॉयड प्लांट का मतलब जो लाइफ साइकिल में स्पोरोफाइट जो स्टेज होगा दैट विल ऑकर या फिर that will hold greater duration in the life cycle, and क्या होगा, that will be the main plant body. मतलब जो हमारा pteridophyte है वहां पर मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट होगा। तो फिर मैं थोड़ा-थोड़ा ये कैरेक्टर मिटा देता हूं, अभी ये कैरेक्टर पूरा मिटा देता हूं, तो फिर ही मैं फिर से लिख सकूंगा। देख रहा है भाई, हार्ड वर्क का ज़माना ही नहीं रहा, सर लोग भी चीटिंग कर रहे हैं। एक्चुअली ये चीटिंग नहीं है, मतलब फिर से दोबारा लिखने में टाइम वेस्ट होगा और वीडियो का लेंथ भी बढ़ जाएगा। उससे क्या होगा, उससे आपको भी बोरिंग लगेगा। मैं इसको फास्ट, फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा तो फिर ये पूरा चीज़ एक बार में ही हो जाएगा। चलिए पूरा मिटाने का कार्यक्रम कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग चलिए स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट का कैरेक्टर डिस्कस कर लेते हैं। तो फिर पहले यहाँ पर मैंने पहले ही बोला कि sporophyte will be the main plant body या फिर main state in the life cycle of pteridophyte. तो फिर पहले स्पोरोफाइट का कैरेक्टर डिस्कस कर लेते हैं। स्पोरोफाइट में पहले ही हम क्या लिखेंगे, it holds the major duration in the life cycle. हम लोग लिखेंगे होल्ड्स मेजर ड्यूरेशन। मैं बस अभी के लिए होल्ड्स मेजर ड्यूरेशन ही लिख रहा हूँ। आप लोग अगर कॉपी में फ्रेश नोट बना रहे हो तो फिर ऐसे प्रॉपर लिख लेना, it holds major duration in the life cycle of pteridophyte. यहाँ पर स्पेस का कमी है, मैं क्या कर सकता हूँ। फिर हम लोग लिख सकते हैं sporophyte is the main plant body. हम लोग लिखेंगे main plant body, sporophyte is the main plant body. फिर हम लोग क्या लिखेंगे, sporophyte will be green multicellular photosynthetic, green. फिर स्पोरोफाइट हमारा हो जाएगा मल्टीसेलुलर, स्पोरोफाइट हमारा मल्टीसेलुलर हो गया। फिर फोटोसिंथेटिक भी लिख सकते हैं। फिर हम लोग क्या लिखेंगे, इट इज इंडिपेंडेंट, मतलब it can make its own food, independent, it is independent, it can make its own food. तो फिर चलिए ये सारा कैरेक्टर हमारा हो गया स्पोरोफाइट से रिलेटेड। अभी चलिए हम लोग गैमेटोफाइट का भी कुछ कैरेक्टर देख लेते हैं कि pteridophyte के लाइफ साइकिल में गैमेटोफाइट में कौन-कौन सा कैरेक्टर पाया जाता है। तो फिर गैमेटोफाइट में हम लोग पहले ही लिखेंगे इट इज मल्टीसेलुलर। फिर हम लोग और लिख सकते हैं इट इज ग्रीन, एंड हम लोग लास्ट पॉइंट लिखेंगे कि gametophyte is dependent on sporophyte, dependent on sporophyte. अच्छा, ये आपका कंप्लीट हो गया जो pteridophyte का लाइफ साइकिल है और उसके सारे फीचर्स कंप्लीट हो गया। मैं pteridophyte का लाइफ साइकिल आपको और एक बार रिपीट कर देता हूं, देख लीजिए।
पहले तो मैंने पहले ही बोल दिया कि यहाँ पर Haplodiplontic life cycle पाया जाता है। Haplodiplontic life cycle का मतलब क्या है? वो जो स्पोरोफाइट एंड गैमेटोफाइट जो स्टेज होगा that will be green, multicellular and have sufficient number of cells. ये प्राइमरी क्राइटेरिया आपका कंप्लीट हो गया। फिर जो pteridophyte का मेन प्लांट बॉडी है that will be sporophytic, मतलब स्पोरोफाइटिक जो स्टेज है that will be the main plant body of a pteridophyte in the life cycle of pteridophyte. तो फिर pteridophyte को हम लोग क्या लिख सकते हैं? It is a diploid plant. मैं इस चीज को इधर लिख देता हूं, मेन प्लांट डिप्लॉयड। क्यों डिप्लॉयड? क्यों? क्योंकि sporophyte is the main stage, sporophyte is the main stage. पूरा fill in the blanks complete कर दिया आपके लिए। अभी तक आप देख रहे होंगे कि इज द मेन स्टेज, क्या इज द मेन स्टेज, मैं तो मिटा दिया पहले थी। मतलब मेन प्लांट इज डिप्लॉयड, जो मेन प्लांट बॉडी होगा वो डिप्लॉयड होगा। एंड स्पोरोफाइट क्यों डिप्लॉयड होगा? Because sporophyte is the main stage in the life cycle. Sporophyte का सेल प्लॉइडी क्या होता है? टू एन होता है, इसलिए हम इसे डिप्लॉयड कह देंगे। तो फिर चलिए, मैं कहा बोल रहा था? मैं बोल रहा था कि जो गैमेटोफाइट जो स्टेज होगा that will be highly reduced, it will depend on sporophyte for its food. But gametophyte जो स्टेज होगा that will be multicellular and green, क्योंकि यहाँ पर Haplodiplontic life cycle फॉलो हो रहा है। और Haplodiplontic life cycle का प्राइमरी क्राइटेरिया ये होता है कि both sporophyte and gametophyte will be green and multicellular. ये आपको क्लियर हो गया। फिर यहाँ पर गैमेटोफाइट से गैमेट का फॉर्मेशन होगा, फिर गैमेट का क्या हो रहा है? गैमेट का फर्टिलाइजेशन होकर जाइगोट का फॉर्मेशन हो रहा है, जाइगोट के माइटोसिस से स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन हो रहा है। अभी यहाँ पर ट्विस्ट चला आया, स्पोरोफाइट जो स्टेज यहाँ पर हो गया that will be the main plant body. तो फिर स्पोरोफाइट के क्या क्या कैरेक्टर हम लोग लिख सकते हैं? हम लोग बता सकते हैं it holds the major duration, it is the main plant body, it is green, it is multicellular, it is photosynthetic, it is independent and free living. मतलब pteridophyte के लाइफ साइकिल में sporophytic stage will be free living. तो फिर आप इस चीज को अभी जल्दी से लिख लीजिए, यहाँ पर आपका pteridophyte का लाइफ साइकिल जो है वो कंप्लीट हो जाता है। आप इस चीज को जल्दी से लिख लीजिए, फिर इसके बाद हम लोग डिप्लॉयड लाइफ साइकिल की तरफ मूव ऑन करेंगे। तो फिर आप इसको जल्दी से लिख लीजिए। चलिए, आई होप अभी तक आप सभी लोगों ने ये सारा चीजें लिख लिया होगा। तो फिर मैं इसे ऊपर से जरा सा मिटा देता हूं, क्योंकि अभी हम डिस्कस करेंगे Haplodiplontic life cycle का एग्जाम्पल्स। चलिए अभी हम डिस्कस कर लेते हैं examples of haplodiplontic life cycle. Examples में हम लोग पहले ही लिख देंगे Examples में हम लोग पहले ही लिख देंगे कि bryophyte और pteridophyte के अंदर जो भी प्लांट होगा वो Haplodiplontic life cycle follow करता है। तो फिर हम लोग लिखेंगे bryophyte एंड pteridophyte. Bryophyte और pteridophyte हमारा हो गया। फिर हम लोग और लिखेंगे सम algae. Algae में कौन-कौन सा ऑर्गेनिज्म फॉलो करेगा? algae में हमारे पास हो जाएगा एक्टोकार्पस, पॉलीसिफोनिया एंड केल्प्स। तो फिर हम उसे लिख देंगे। algae में भी ये कुछ एक्सेप्शंस है, पॉलीसिफोनिया एंड केल्प्स। जैसे देखिए, जैसे मैं आपको प्राइमरीली बताया था पहले जब haplontic life cycle पढ़ा रहा था तभी बोला था most of the genera in algae are show haplontic life cycle, but there are some exceptions. क्या एक्सेप्शंस है? जो एक्टोकार्पस, पॉलीसिपोनिया एंड केल्प्स है वो Haplodiplontic life cycle show करता है। तो फिर आप इस एग्जाम्पल्स को जल्दी से पहले लिख लीजिए। I hope अभी सभी लोगों ने ये सारा एग्जाम्पल्स अभी तक लिख लिया होगा। तो फिर मैं इसे मिटा देता हूँ। देख रहा है भाई लोग, स्मार्ट वर्क का जमाना चला आया है। चलिए अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे Diplontic life cycle को। Diplontic life cycle में हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग पहले देख लेंगे कि कौन-कौन से प्लांट ग्रुप, PLANT KINGDOM में कौन-कौन सा division diplontic life cycle show करता है। तो फिर PLANT KINGDOM में जो हमारे पास angiosperm एंड gymnosperm होगा वो Diplontic life cycle show करता है। चलिए पहले उसे लिख लेते हैं। हम लोग लिखेंगे angiosperms and angiosperm show haplo, show diplontic life cycle, sorry haplodiplontic बोल रहा था, शो Diplontic life cycle. क्यों Diplontic life cycle show करेंगे, उसका रीजन क्या है, उसका रीजन भी अभी हम जान लेंगे। क्योंकि, क्योंकि इन दोनों प्लांट ग्रुप में, PLANT KINGDOM में, इन पर्टिकुलर दोनों प्लांट डिवीजन में जो स्पोरोफाइट होगा वो डोमिनेंट होगा। स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट के बारे में हम लोग लिखेंगे holds greater duration in the life cycle and it is the main plant body हम लोग लिख सकते हैं। स्पोरोफाइट को हम लोग लिखेंगे it is the main plant body.
स्पोरोफाइट को हम लोग मेन प्लांट बॉडी लिख रहे हैं। अभी गैमेटोफाइट के बारे में क्या लिखेंगे? ओ, स्पोरोफाइट के बारे में और एक पॉइंट लिख देता हूँ, it is multicellular. Sporophyte जो हमारा है वो मल्टीसेलुलर हो गया। अभी गैमेटोफाइट के बारे में क्या लिख सकते हैं, चलिए उसे भी देख लेते हैं। मतलब इन दोनों का, angiosperm और gymnosperm का गैमेटोफाइट कैसा होगा? गैमेटोफाइट कैसा होगा? गैमेटोफाइट नॉन ग्रीन होगा, मतलब उसमें फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, it can't make its own food. हम लोग लिखेंगे non green, can not make its own food. फिर हम लोग क्या लिखेंगे? हाईली रिड्यूस्ड। फिर लिखेंगे have least number of cell. ये आपका कुछ गैमेटोफाइट का फीचर्स हो गया। चलिए मैं ये आपके लिए और एक बार रिपीट कर देता हूँ, देख लीजिए अच्छी तरह से। जो Diplontic life cycle है, diplontic life cycle plant kingdom के कौन-कौन से ग्रुप में देखा जाएगा? ये PLANT KINGDOM के जो angiosperm एंड gymnosperm है वहां पर देखा जाएगा। angiosperm और gymnosperm में क्या स्पेशलिटी रहेगा? जो स्पोरोफाइटिक जो स्टेज होगा, जो स्पोरोफाइट होगा, that will hold the main plant body, that holds a greater duration in the life cycle of angiosperm and gymnosperm, that will be multicellular, it is green. हम लोग जब लाइफ साइकिल मैं ड्रॉ करूंगा तब और भी फीचर्स स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट के बारे में लिख दूंगा। अभी प्राइमरी जो रीजंस है वो जान लीजिए। देखिए, तो it is multicellular, it is green, it will be photosynthetic, it can make its own food, it is independent. जो स्पोरोफाइट के बारे में बता रहा हूं, इट इज इंडिपेंडेंट, बट जो गैमेटोफाइटिक जो स्टेज हो जाएगा प्लांट बॉडी का, that will be non-green, it cannot make its own food, it is highly reduced and it is, it have least number of cells. तो फिर चलिए आप पहले इस चीज को लिख लीजिए, फिर मैं जो पूरा लाइफ साइकिल है उसको ड्रॉ कर लूंगा। एक सेकंड रुकिए। लाइफ साइकिल ड्रॉ करने से पहले एक algae है, एक ऐसा algae है जो कि हमारे पास Diplontic life cycle को शो करता है, पहले उसे भी देख लेते हैं, क्योंकि तो फिर आपका एग्जाम्पल का पॉइंट पूरा पूरी कंप्लीट हो जाएगा और कोई एग्जाम्पल लिखने का जरूरत नहीं होगा।
algae में कौन सा algae शो करता है diplontic life cycle? Fucus. Fucus is a algae that shows diplontic life cycle. हम लोग लिख देंगे फ्यूकस। तो फिर यहां पर आपका एग्जाम्पल का पॉइंट भी कंप्लीट हो गया। तो फिर अगर आपको पूछा गया कि Diplontic life cycle का एग्जाम्पल बताओ या फिर ऐसा प्लांट ग्रुप बताओ जहां पर Diplontic life cycle देखा जाता है, तो फिर आप लोग क्या कहेंगे? हम लोग कहेंगे जो angiosperm है और gymnosperm है वहां पर Diplontic life cycle देखा जाता है, और algae में एक एक्सेप्शन है जो कि है फ्यूकस, उसमें भी Diplontic life cycle देखा जाता है। तो फिर आप इसे पहले जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम लोग इसका पूरा लाइफ साइकिल एक बार फिर से ड्रॉ करेंगे। आप लोग इसे जल्दी से लिख लीजिए। अभी हम लोग जो डिप्लॉन्टिक हमारा लाइफ साइकिल है उसको एक बार ड्रॉ कर लेंगे। चलिए उसको ड्रॉ कर लेते हैं। पहले हम लाइफ साइकिल में कौन से स्टेज से शुरू करते हैं? यहाँ पर भी वही स्टेज से शुरू करेंगे जो कि हमारा है प्यारा सा गैमेटोफाइट। हम लोग लिख देंगे गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट। फिर गैमेटोफाइट से कौन से स्टेज का जनरेशन होता है? Gametophyte generates gamete via mitosis. Gametophyte generates gametes. फिर गैमेट के फर्टिलाइजेशन से किस चीज का फॉर्मेशन होता है? गैमेट के फर्टिलाइजेशन से होगा जाइगोट का फॉर्मेशन, जाइगोट। फिर जाइगोट का जब माइटोसिस होगा फर्दर, फिर स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन हो जाएगा, जो कि हमारा इधर main stage in the life cycle हो रहा है। ये हमारे पास आ गया स्पोरोफाइट हमारा प्यारा सा। फिर स्पोरोफाइट का मियोसिस होके रिडक्शन डिवीजन होके स्पोर का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर हमारे पास स्पोर का फॉर्मेशन हो गया। चलिए अभी मैं ये पूरा एक बार एरो देके रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ये आपका पूरा कंप्लीट हो गया Diplontic life cycle. चलिए अभी हम लोग देख लेंगे यहाँ पर स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट के कुछ फीचर्स जो मैंने पहले भी लिखा था उसको हम लोग अभी और डिटेल्स में लिख लेंगे। चलिए स्पोरोफाइट को हम लोग क्या लिखेंगे? स्पोरोफाइट के बारे में हम लोग लिखेंगे it is green photosynthetic multicellular. हम लोग स्पोरोफाइट के बारे में लिखेंगे green photosynthetic Green photosynthetic multicellular holds the greater duration in the life cycle of plant. या फिर हम लोग लिखेंगे it is the sporophyte is the main plant body. इसी को लिख देता हूं तो फिर आपको समझ आ जाएगा। Sporophyte is the main plant body. Main plant body हमारे पास स्पोरोफाइट आ गया। अभी हम लोग कुछ गैमेटोफाइट के कुछ फीचर्स भी डिस्कस करेंगे। चलिए, गैमेटोफाइट इज, हम लोग पहले ही क्या लिखेंगे गैमेटोफाइट के फीचर में, it is highly reduced, highly reduced, highly reduced, it have least number of cell. मैंने ये सारा चीजें पहले ही लिखा था। Have least number of cells. अच्छा, तो फिर ये सारा चीज कंप्लीट हो गया आपका। इधर जो लाइफ साइकिल है Diplontic life cycle आपका ये पूरा कंप्लीट हो गया। मैं आपके लिए और एक बार यहाँ पर प्लॉइडी लिख देता हूँ। देखिए यहाँ पर गैमेटोफाइट का प्लॉइडी क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। फिर गैमेटोफाइट से जो गैमेट जनरेट हो रहा है उसका प्लॉइडी एन हो जाएगा। फिर जाइगोट जो कि फर्टिलाइजेशन से बन रहा है उसका प्लॉइडी टू एन हो जाएगा। फिर स्पोरोफाइट का प्लॉइडी भी हमारे पास टू एन हो जा रहा है। स्पोर का प्लॉइडी यहाँ पर मियोसिस हो रहा है तो फिर स्पोर का प्लॉइडी एन हो जाएगा। फिर हमारे पास गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन हो जाता है। मैंने जो एग्जाम्पल्स बताया था Diplontic life cycle के अंदर, जो कि आ रहा है आपका पूरा group of angiosperm, gymnosperm and algae में सिर्फ केल्प्स आ जा रहा है, वहां पर main plant body, main plant body जो हमारा आता है वो डिप्लॉयड है। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि main plant body is diploid. क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हमारा जो प्यारा सा स्पोरोफाइट है that holds the main stage in the life cycle of angiosperm and gymnosperm, इसलिए हम लोग उन दो ग्रुप को डिप्लॉयड ग्रुप कहते हैं। ये मैं दोबारा से नहीं लिख रहा हूँ, ये पहले लेक्चर में भी लिखा हुआ था और आपको और एक बार अभी बता देगा। तो फिर ये आपका कंप्लीट इधर हो गया Diplontic life cycle. मैं इसे आपके लिए और एक बार रिपीट कर देता हूं, अच्छे तरह से देख लीजिए। देखिए जो Diplontic life cycle में जो गैमेटोफाइट जो स्टेट होगा, जो गैमेटोफाइट स्टेट होगा उसमें लीस्ट नंबर ऑफ सेल होगा and it will be highly reduced and it is non green. इसको हम लोग नॉन ग्रीन भी लिख सकते हैं। नॉन ग्रीन मतलब यहां पर कोई भी फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, नॉन ग्रीन।
ये हमारे पास नॉन ग्रीन हो गया, इसमें कोई भी फोटोसिंथेसिस का कोई केस नहीं देखा जाएगा, मतलब ये अपना खाना नहीं बना सकता। It will be, that's why we are saying it is highly reduced. अच्छा, फिर गैमेटोफाइट से गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है, गैमेटोफाइट से गैमेट का फॉर्मेशन होके फिर जाइगोट का फॉर्मेशन हो जा रहा है फर्टिलाइजेशन के द्वारा। फिर हमारे पास स्पोरोफाइट आ जा रहा है via mitotic cell division. Sporophyte में क्या, अ, फीचर्स है? Sporophyte is green, sporophyte is green, it is photosynthetic and it is multicellular. ये सभी फीचर स्पोरोफाइट का हमारे पास आ जा रहा है। एंड हम लोग कह सकते हैं it holds the major duration in the life cycle of the angiosperm and gymnosperm. फिर हम लोग बोल सकते हैं sporophyte is the main plant body. फिर स्पोरोफाइट से मियोसिस होके, मियोसिस होके, मियोसिस होके स्पोर का फॉर्मेशन हो जा रहा है और स्पोर से अगेन माइटोसिस होके हमारे पास गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन हो जा रहा है। जो गैमेटोफाइट जो स्टेज है वो बहुत कम समय के लिए, बहुत लीस्ट अमाउंट ऑफ टाइम के लिए इन Diplontic life cycle में देखा जाता है। बट स्पोरोफाइट जो स्टेज है वो ह्यूज अमाउंट ऑफ टाइम के लिए, या फिर हम लोग कह सकते हैं sporophyte hold the maximum amount of time in the diplontic life cycle. Sporophytic stage holds the maximum amount of time in the diplontic life cycle. तो फिर ये इधर आपका कंप्लीट हो गया पूरा लाइफ साइकिल का पार्ट, जो तीन लाइफ साइकिल था आज आपको वो अच्छे तरह से बता दिया, हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक, हैप्लोडिप्लॉन्टिक, और उनके सारे एग्जाम्पल्स को भी आपके एनसीईआरटी में जो भी एग्जाम्पल्स दिया था उन सारे एग्जाम्पल्स को भी हम आज अच्छे तरह से डिस्कस कर लिए। तो फिर आप इसे पहले अच्छे तरह से लिख लीजिए, फिर मैं वीडियो को आज एंड कर दूंगा। चलिए आप पहले इसे जल्दी से लिख लीजिए। आई होप आप सभी लोगों ने अभी तक ये सारा चीज़ें नोट कर लिए होंगे and I think all of you have taken the notes of today's lecture. मैंने आज लेक्चर में जो कुछ भी बताया about haplontic, diplontic and haplodiplontic life cycle, आप सभी लोगों ने वो सारा चीज़ें अपने नोट कॉपी में नोट किए होंगे, क्योंकि यही नोट आपका रिवीजन के टाइम में बहुत काम आने वाला है। एंड अगर आपको लेक्चर समझने में ज़रा सा भी दिक्कत हुआ होगा या फिर मेरा ये क्लमजी सा हैंडराइटिंग समझने में ज़रा सा भी दिक्कत हुआ होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर इन्फॉर्म करें। मैं आपके पर्टिकुलर डाउट को जो नेक्स्ट वीडियो में लास्ट सेक्शन होगा वहाँ पर कवर कर दूंगा। And thanks for attending my lecture.